दोस्तों Realme ने इंडिया में Realme five को लॉन्च कर दिया है। इसमें आपको काफ़ी अच्छे फीचर देखने को मिलेंगे और सबसे बड़ी बात है कि इस फोन का प्राइस काफ़ी अच्छा रखा है यहाँ पे Realme ने। लेकिन इसी प्राइस में Redmi का Note seven आता है, जो कि ये भी फ़ोन काफ़ी अच्छा है, इसमें भी काफ़ी अच्छे फीचर देखने को मिलते हैं। लेकिन Realme five के लॉन्च होने के बाद काफ़ी लोग कन्फ्यूज हो गए हैं कि क्या यहाँ पे Realme five को बाय करना चाहिए या Redmi Note seven को बाय करना चाहिए। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में दोनों फ़ोन का फुल कंपेरिजन करूँगा और बताऊँगा दोनों फ़ोन में से कौन सा फ़ोन आपके लिए बेस्ट रहेगा, किसमें अच्छा आपको कैमरा देखने को मिलेगा, कौन सा फोन गेमिंग के लिए बेस्ट रहेगा। ये सब जानने के लिए आपको वीडियो लास्ट तक देखना होगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करेंगे, अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे दोनों फोन के डिजाइन और डिस्प्ले के बारे में। तो Redmi Note seven का डिजाइन दोस्तों आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। इसके बैक साइड और फ्रंट साइड दोनों साइड में आपको गोरिल्ला ग्लास फाइव दिया गया है। वहीं बात करते हैं Realme five की, तो इसका भी डिजाइन दोस्तों बैक साइड में आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। हालांकि इसमें आपको पॉलीकार्बोनेट की बॉडी मिलेगी, लेकिन इसमें ग्लॉसी फिनिश दिया है, जो कि देखने में ये भी फोन काफ़ी अच्छा लगेगा। दोनों ही फोन में आपको बैक साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाएगा। अगर सामने की तरफ बात करते हैं तो दोनों ही फोन में आपको ड्यू ड्रॉप का नॉच देखने को मिलेगा। डिस्प्ले साइज की बात करते हैं तो Redmi Note seven में आपको सिक्स पॉइंट थ्री इंच की full H D plus I P S L C D panel देखने को मिलेगा, जबकि Realme के फाइव में आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंच की एक एच डी प्लस डिस्प्ले मिलेगी। इसमें आपको फुल एच डी का सपोर्ट नहीं मिलेगा। साथ में इसमें गोरिल्ला ग्लास थ्री दिया गया है। तो कह सकता है कि डिजाइन और डिस्प्ले में दोनों ही फोन काफ़ी अच्छे रहेंगे। लेकिन दोस्तों यहाँ पे आपको एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिलेगा आपको Realme five में, और फुल एच डी का सपोर्ट मिलेगा यहाँ पे Note seven में। बात करते हैं दोनों फोन के कैमरा के बारे में, तो Note seven में आपको देखने को मिलेगा बैक साइड में डुअल कैमरा, जिसमें पहला रहेगा आपको बारह मेगापिक्सल का मेन कैमरा और दूसरा है दो मेगापिक्सल का डेप्थ एनेबल करने के लिए। जबकि आपको Realme के फाइव में आपको चार कैमरा देखने को मिलेंगे बैक साइड में। पहला जो रहेगा इसमें आपको बारह मेगापिक्सल का मेन कैमरा रहेगा, दूसरा जो रहेगा इसमें आपको एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस रहेगा, और तीसरा जो रहेगा इसमें दो मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस दिया गया है, और चौथा जो कैमरा है वो आपको दो मेगापिक्सल का दिया गया है डेप्थ एनेबल करने के लिए। दोस्तों Realme five में आप स्लो मोशन और फोर के वीडियो रिकॉर्ड आराम से कर पाएंगे, जबकि आपको Note seven में स्लो मोशन का तो ऑप्शन मिलेगा, लेकिन आप फोर के वीडियो रिकॉर्ड आप नहीं कर पाएंगे इस फोन में। बात करते हैं सेल्फी कैमरा के बारे में, तो दोनों ही फोन में आपको तेरह मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिल जाएगा। तो ओवरऑल कर सकते हैं दोस्तों कि कैमरा में दोनों ही फोन अच्छे रहेंगे, लेकिन आपको बेहतर मिलेगा यहाँ पे Realme five में, क्योंकि इसका जो बैक कैमरा है आपको बेटर देखने को मिलेगा Note seven से। बात करते हैं प्रोसेसर के बारे में, तो Note seven में आपको देखने को मिलेगा स्नैपड्रैगन का सिक्स सिक्सटी प्रोसेसर, जो कि चौदह नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी से बना हुआ है, टू पॉइंट टू गीगाहर्ट्ज़ पर रन करता है। जबकि Realme के फाइव में आपको स्नैपड्रैगन का सिक्स सिक्सटी फाइव प्रोसेसर मिलेगा, जो कि इलेवन नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी से बना हुआ है, टू गीगाहर्ट्ज़ पर रन करता है। तो कह सकते हैं परफॉर्मेंस में आपको दोनों ही फोन काफ़ी अच्छे रहेंगे, लेकिन दोस्तों आपको बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा यहाँ पे Realme five में, क्योंकि जो Realme five का प्रोसेसर है आपको बेटर देखने को मिलेगा Note seven के प्रोसेसर से। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक बात कर देते हैं कि गेमिंग के लिए यहाँ पे दोनों ही फोन अच्छे जरूर रहेंगे, लेकिन आप जो Realme five है इसमें आप दोस्तों एच डी सेटिंग में पबजी आप नहीं खेल सकते हैं, जबकि आपको Note seven में आप आराम से खेल सकते हैं। रैम और स्टोरेज के बारे में बात करते हैं तो Note seven में आपको दो वेरिएंट देखने को मिलेंगे, जो कि पहला रहेगा तीन जी बी रैम के साथ में आपको बत्तीस जी बी की स्टोरेज मिलेगी और जो दूसरा रहेगा इसमें आपको चार जी बी रैम के साथ में आपको चौंसठ जी बी की स्टोरेज मिल जाएगी। जबकि Realme के फाइव में तीन वेरिएंट देखने को मिलेंगे, जो कि पहला रहेगा आपको तीन जी बी रैम के साथ में आपको बत्तीस जी बी की स्टोरेज मिलेगी, दूसरा जो रहेगा इसमें आपको चार जी बी रैम के साथ में चौंसठ जी बी की स्टोरेज मिलेगी और तीसरा जो रहेगा इसमें आपको चार जी बी रैम के साथ में एक सौ अट्ठाईस जी बी की स्टोरेज मिल जाएगी। दोस्तों यहाँ पे Realme five में आप दो सिम एक मेमोरी कार्ड आराम से लगा सकते हैं, जबकि Note seven में आपको हाइब्रिड स्लॉट देखने को मिलेगा, यानी इस फोन में आप एक सिम एक मेमोरी कार्ड साथ में लगा सकते हैं, नहीं तो आप दो सिम एक साथ लगा सकते हैं। बात करते हैं दोनों फोन के ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में, तो दोनों ही फोन एंड्रॉइड के नाइन पॉइंट जीरो पाई पे रन करेंगे। अगर बैटरी की बात करते हैं तो Note seven में आपको चार हज़ार एम एच की बैटरी मिलेगी, साथ में आपको टाइप सी भी मिल जाएगा और अठारह वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट मिलेगा, लेकिन दोस्तों आपको बॉक्स में फास्ट चार्जर देखने को नहीं मिलेगा। बात करते हैं Realme five की, तो इसमें आपको पाँच हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी देखने को मिलेगी, लेकिन दोस्तों इसमें आपको टाइप सी देखने को नहीं मिलेगा और ना ही फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलेगा। बात करते हैं दोनों फोन के अदर फीचर के बारे में, तो दोनों ही फोन में आपको ओ टी जी का सपोर्ट मिल जाएगा, दोनों ही फोन में आपको फेस अनलॉक का सपोर्ट मिलेगा, दोनों ही फोन में आपको डुअल फोर जी वोल्टी एक साथ काम करेंगे और दोनों ही फोन में आपको three point five M M का जैक मिल जाएगा। तो कह सकते हैं दोस्तों कि फीचर वाइज दोनों ही फोन काफ़ी अच्छे हैं। और मेन बात करते हैं दोनों फोन के प्राइस के बारे में, तो Note seven का जो पहला वेरिएंट है इसका प्राइस रखा गया नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया और जो सेकंड वेरिएंट है इसका प्राइस रखा गया ग्यारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया। जबकि दोस्तों Realme five की बात करते हैं तो इसका जो पहला वेरिएंट है इसका भी प्राइस रखा गया नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया और जो सेकंड वेरिएंट है इसका प्राइस रखा गया दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया और जो लास्ट वेरिएंट है इसका प्राइस रखा है ग्यारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया। तो कह सकते हैं कि प्राइस यहाँ पे दोनों ही फोन का काफ़ी अच्छा है। लेकिन अब बात करते हैं कि दोनों फोन में से कौन सा फोन बेस्ट रहेगा, किस फोन को बाय करना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे दोनों ही फोन काफ़ी शानदार हैं, लेकिन मेरे हिसाब से Realme five अच्छा रहेगा क्योंकि इसका जो बैक कैमरा है वो भी आपको काफ़ी अच्छा मिलेगा। ये फोन आपको परफॉर्मेंस में भी काफ़ी अच्छा रहेगा। इसमें आपको दो सिम एक मेमोरी कार्ड लगाने का ऑप्शन मिल जाएगा, साथ में इसकी जो बैटरी है वो भी आपको काफ़ी बड़ी मिलेगी। तो दोस्तों Realme five एक अच्छा फ़ोन है, आप इस फोन को देख सकते हैं। हालांकि दोस्तों Note seven भी अच्छा फ़ोन है, अगर आपको बैक साइड में ग्लास चाहिए, full H D plus display चाहिए, साथ में टाइप सी भी चाहिए और दोस्तों सबसे बड़ी बात है कि इस फोन में आप एच डी सेटिंग में पबजी खेल सकते हैं। फ़ोन दोस्तों दोनों ही अच्छे हैं, आपको दोनों फ़ोन में से कौन सा फ़ोन अच्छा लगा, आप इन दोनों फ़ोन में से कौन सा फ़ोन बाय करेंगे मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आप लोग के लिए ऐसे स्मार्टफोन के अपडेट लाते रहते हैं। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।